कि अधियर श्रेट बहुत स्वागत हैं का मेरी चैनल मैं सबीत परदीप में आए शुरू करते हैं एक्सरसाइज 10.3 हम लोग आजकल प्रयागी अग्जामिती पढ़ रहे हैं प्रयागी इख्यामिती में एक्सरसाइज 10.3 इसमें क्या हो रहा है आजकल कि हम लोग दुज्या समानतर लाइन खीच रहे हैं जो जो कहा जा रहा है प्रकार की सहाथा से पट्री की सहाथा से है खीच रहे है अब देखिए दिया हुआ है 10.3 में कि तरफुझ D E F की रचना कीजिए D E F एक तरफुझ बनाना है पहला कोश्चन है D E F बनाना जिसमें दिया हुआ है D E E D F, कोड E D F, दिया हुआ है 90 डिग्री, अब बताइए कैसे बनाएंगे, तिरुपज E D F दिया हुआ, तो क्या करना है, पहले आप D F के लाइन खीच दिना, D F, यह D है, E F है, 3 सेंटेमीटर आपने खीच दिना, अब क्या करना है, इस बिंदु पर, आपको 90 डिग्री कोड बनाएंगे, तो यही 90 डिग्री बनना, इस पर आप 90 डिग्री कोड बनाएंगे, अगर आप फिछला वीडियो हमारा देखे हैं, तो 90 डिग्री कोड बनाना हमने आपको बताया, कैसे बताया, एक बार फिर से बताता हूँ, क्या करना है, कोई भी रेडियस लेकर के, यहां शाला पर एक चाप लगा दिया आपने अब क्या करना उसी उसी रेडियस से आपको निशान बनाते जाना है, इस पर दो बार निशान बनाना है, पहला दिशान से बने आप न सक बनेखिन, और जो दूसरा बनेख़ए 120 का बनेगा अब यह 60 डिग्री का है, एक 60 डिग्री का इन्हीं दोनों का मद्ध बिंद हम को लेना है अब आप अपना रेडियस इसको बड़ा गटा सकते हैं जहां से आपके इच्छा हो यहां रख करके एक निशान यहां बनाएंगे और यहां रख करके एक निशान यहां बनाएंगे अब क्या हुआ एक बिंद हमको यहां भी मिल करें यह जो है यहां से लेकर यहां तक की दोरी फास सेंटी मिटर हो जाएगी अब यह पर नबे डिग्री का कौुल है 15 सिंबल यह ओठीक है यह पाँ सेंटी सेंटीमीटर है यह 3 सेंटीमीटर है इसके बारे में दिया नहीं गया अगर आपको जानकारी चाहिए तो पाइथा गुरस निकाल करके इसको पता कर सकते हैं हालाकि पूछा नहीं गया तो इस तरह से आपका पहला कोश्चन बना मेरे खाल से समझ में आया होगा आएए देखते हैं नेक्स कोश्चन क्या है दूसरा सवाल है इसका एक सम्दुबाहु त्रभुच के रचना कीजिए जिसका परतेक भुजा समान परतेक समान भुजा के लंबाई 6-105 cm हो और उनकी बीच का कोड़ 110 डिगरी का हो वाव देखो जो समान भुजा है वो है 6.5 cm अ और उनके बीच 110 डिगरी का कोड़ उनकी बीच में गिनके बीच जो दोनों समान भुजाए हैं उनकी बीच का कोड़ जो है 110 डिगरी को यानि आपको अगर एक रफ चित्र हम बनाते हैं तो रफ चित्र कुस्पैसे बनेगा ऐसे यह जो है 6 तस निलो पांच है यह चे चित्र बनाया आप भी बनाने तरीका बता रहा हूं अब दुखो कहां से सुरू कर सकते हैं आप नीचे से भी सुरू कर सकते हैं और एक तरीका और है कि अगर 110 है सब पोच करो तो इसका मतलब यह दूनों 35 35 होंगे होंगे कर नहीं होंगे अब क्या करना है बहुत इंपल है देखो बलकि इधर से ही कर ले कहें रिसके ले क्योंकि यह कितना बड़ा होगा दूर्णा पड़ेगा इससे बड़िया है 110 ही कर ले क्या फ्रेक पड़ता है तो हम क्या करते हैं पहले देखो ऐसे एक रेखा खिषते हैं 6.95 सेंटीमिटर का अब अगर यह 6.95 सेंटीमिटर रेखा है खिष दिया अब इस जगह से हम 110 डिग्री बनाएं अपना इसमें रोका नहीं गया है चांदा का प्रयोग करेंगे और चांदा इसकी उपर रख देंगे तो 110 डिग्री मेरे ख्याल से इस जगह पड़ेगा क्योंकि नब्बे यह है तो 110 यहां मिलेगा और यहां से लेती हुई 6.05 सेंटीमिटर लाइन खिष देंगे यह कोई रेखा खिष देंगे उसके बार नाप लेंगे 6.05 यहां पर कहीं पर मालो यह जगह पर मिल गया यह भी 6.05 हो गया और यह 110 है अब इन दोनों को हम क्या करेंगे मिला देंगे ऐसे तो आप देख सकते हैं कि दो रेखाएं क्या नाम हैं दोनों समान भुजा इसका नाम तो रखा नहीं कुछ चलो मैं रख देता हूं माल इसका नाम A है इसका नाम B है इसका नाम C है तो AB बराबर BC 6.05 6.05 ठीक है इनके बीच 110 डिगरी कोड भी बन गया अब यह जहां भी मिल सब्सक्राइब यहां पर यह जाएगा 6.05 वहां से फिर एक 110 नाम पना पड़ेगा तो यह थोड़ा काम था दो जगहन आपना पड़े जाता तो इसलिए मैंने इसी तरह बना दिया यह मजबर्दस्त त्रभुजबन के त्यार हो आपका अच्छा सवाल था बहुत बढ़िया सवाल आई यह देखते हैं नेक्ट कॉस्ट्ट्ट तीसरा और आखरी बस दो तवाल तीस सवाल चार सवाल च्था चोटी-छोटी इसरा कुस्ट्ट देखिए लिखा हुगा कि बी सी तरुज बनाया है साइद बी सी बराबर 7.5 सेंटी और कोड़ C बरावर साथ डिगरी ऐसे लिका हुआ M कोड़ C M कोड़ C बरावर साथ डिगरी वाले त्रभुज ABC की रचना कीजिए तो C साथ डिगरी का है तो यह काम करते हैं देखो यहां पर पहले AC खीच लेते हैं AC और वो खीच लेते 5 सेंटीमिटर अब इस जगह पर हमको क्योंकि C पर हमको साथ डिगरी चाहिए इस जगह पर साथ डिगरी कोड़ हमें बनाना और यहां से होते हुए बहुत लंबी सी रेका खीच दीजिए बहुत लंबी सी मिलाते हुए भाई इसे कार दिया इनको मिलाते हुए एक बहुत बड़ी सी रेका के दीजिए बड़ी सी रेका इसलिए क्योंकि जो यह भी पड़ जाएगा यह तो बन चुका है अब देखू बड़ाबर से बन पाइक संटी मीटर हो गया और यहां पर साथ दिगरी हो गगा तो आपका चित्र बनकर तयार हो गया यह आपका तीसरा और आखरी कोश्चन था तो कितने आसानी से आप चित्र बना ले रहे हैं म Thank you.